अभी अभी दुबई से खबर आ रही है कि डिटेक्टिव मेहुल की असिस्टेंट आलिया की दुबई में डेथ हो गई है ये कैसे पॉसिबल है? आधी तुरा डिटेक्टिव मेहुल को फोन करता है वही माइकल चग्डी और कुका के साथ मीटिंग कर रहा है कुका, जग्डी मेहुल दुबई में आ गया है उसे हमेशा हमारे प्लांस की खबर मिल जाती है इस बार वो बचके नहीं जाना चाहिए इस बार मैं मेहुल पे सीधा हेडशॉट लगा वही एंडासन और टीम मुंबई में वेनम वेब की इंफोर्मेशन कलेक करने आये है ड्रैको नेक्सेस के बारे में डिटेक्टिव सोसाइटी को काफी इंफो है लेकिन वेनम वेब किसका नेटवाक है इसके बारे में किसी को कोई इंफोर्मेशन नहीं वेनम वेब का एक शिफ मुंबई के शोट पे पकड़ा गया है। तोनों उसी की जाजकने आए हैं। तोनों को शिफ में वेनम वेब के बारे में कोई इंफो नहीं मिलती। तबी टीम का ध्यान वेनम वेब के लोगों पे जाता है। तीम और एंडर्सन दोनों की पजल सॉल्विम और कैलकुलिशन स्किल्स काफ्री स्ट्रॉंग है। ये सॉल इंडिया की नहीं है, ये ब्लैक सॉल है, स्पेशली अफ्रीका के बीचेज के पास पाई जाती है। ये वॉल्कैनिक टाइप सॉल लग रही है, हाइली पॉसिबल ये कैनरी आइलेंड की है। शायद ये शिप वहीं से आया होगा। दोनों शिप को पुलिस के हवाले करके कैनरी आइलेंड अपने नेक्स मिशन के लिए निकल जाते है। ये आलिया नहीं है, ये तो सारा है, ये यहाँ कैसे पहुची और इसकी देख कैसे हो गई, और इसकी बच्ची कहाँ है। भाईजान इस होटल में ड्रॉप कर दीजिएगा। आलिया मिल गई। जी जरूर। बैठिये माम। ये क्या कर रहे हैं आप। जोया। हमें। हमें कहां लेके जा रहे हो। गाड़ी रोखो। सारा ड्राइवर से लडने लगती है। काल बैलेंस खो देती है, और एक काई में गिर जाती है। सारा की मौत हो जाती है। जोया कहा है, मुझे उसे ढूनना होगा। मिहुल तुरंट जलाल के साथ उसे ढूनने के लिए निकल जाता है। वहीं आरव को खबर मिल जाती है कि आलिया की देत हो गई है। आलिया, देख लिया मुझे से पंगा लेने का नतीजा। वहीं आलिया आरव को चपना देके तु भई सेटी में पहुच जाती है। बहुत जोर से भूग लगी है। आलिया, एक फूट ट्रक के सामने पहुच जाती है। एक बर्गर हो जाए। आलिया, एक दब कंफ्यूज हो जाती है। क्या चाहिए तुम्हे, आपको भूग लगी है। आमिया कहा जे, तमसु में आपको दोन देए हो। यह क्या कहे रही हो तुम, आपको पहले कुछ खा लेते हैं। आलिया और जोया बैटकर बर्गर खाने लगते हैं। आलिया को कुछ समध नहीं आ रहा था। यह जोया क्या कह रही है। आलिया तुरंट मेहूल को कॉल करती है। कहा हो आलिया? आलिया मेहूल को अपना पूरा स्टगल बताती है। और फिर जोया के बारे में बताती है। जोया तुम्हारे पास है। आलिया यह सारा किलर की है। तुम्हारी डुप्लिकेट। उसकी दहतों गई है ओनो, मेरी वज़े से, ये क्या हो गया ओनो, ये क्या हो गया मेरी वज़े से जोया के मम्मी की दहतों गई आलिया जोया को जोरों से गले लगा लेती है तबी वहां मेहुल भी पहुँच जाता है कुछ बहुत बड़ा होने वाला आया लिया पाकिस्तान में मेरी बात फातिमा से नहीं हो रही है मैंने डिटेक्टिव च्यांक को पता करने बोला है वहीं बांगलादेश में मारको में सिंग है डिटेक्टिव असलम उसे देख रहा है और दुबाई में ये सीक्रेट मीटिंग भी हो रही है वहीं असलम और शेरा मारको को धुन रहे है लेकिन उन्हें मारको कहीं दिखाई नहीं देता सर अपना प्लान सक्सेस्फुल हो गया मेहुल दुबाई पहुँच गया है ये क्या डैड मारको सब जानता है ये सब हमारा प्लान था मेहुल को कन्फ्यूज करने के लिए और दुबाई बुलाने के लिए अब उसे दुबाई में ही खत्म कर देंगे तो मुझे ये प्लान के बारे में क्यों नहीं बताया ये तो शुरुवात है मायकल भही वासू पूरी तरह से ठीक हो क्या है डॉक्टर संजना मुझे तुरंत दुराग्रह जाना होगा दुराग्रह कारागार को मेरी जरूरत है वासू अगली ही शिप से दुराग्रह के लिए निकल जाता है आदी हम लोग कनेरी आइलेंड के तरफ निकल रहे हैं हमारे पासपोर्ट में या कनेरी आइलेंड के वीजाज डाल दो कैंडरी आइलेंड आफ्रीका के नौट वेस कोस्ट पे है आइलेंड अपने वालकैनोज और फ्लाक सैंड के लिए फेमस है आफ्रीका में डिटेक्टिव सोसाइटी की की मेंबर लेराटो कोसी है उसका एक्सपीरियन सबसे ज़ादा है और वो एक सीनियर डिटेक्टिव है तबी जलाज भी वहाँ पहुँझ जाता है मेहुल जलाल को कुछ इशारा करता है मेहुल को भाग कड़े तीन लोगों में से एक पे डाउट जाता है रोजिकल आदमी के आप बता सकते हैं वो कौन है सेकेंड वाले बंदे को ध्यान से देखिए वो बॉटल से ड्रिंक कर रहा है मेहुल जम लगा के उसे जोड़ दाट किक बारता है मेहुल बच्चे को क्या मार रहा है कुका तुम यहाँ दुबई मे जैसे मैंने आलिया को मरवा दिया, अब तुम्हारी बारी है पतलब सारा को तुमने मारा सारा, वो तो आलिया थी ओ नो, मेरी वज़े से जोया के मम्मी की डेथ हो गई कुका आलिया तुम जिन्दा हो, तो वो कौन थी, कोई न अब मरने के लिए तयार हो जाओ मेहुल, तुझे तो मैं देख लूँगा लोहा तीना प्लास्टिक, मेहुल सर फैंटास्टिक मेहुल का एक बुका भी कुका सहन नहीं कर पाता जग्डी उपर से मेहुल पे निशाना लगाय हुआ था वो तुरांट कोल ही चला देता है हमारे वोते हुए मेहुल सर को कुछ नहीं होई सकती सारे गुंडे वहां से भाग जाते हैं क्या होगा आगे जोया का और क्या बड़ी प्लानिंग की है मारको और बिग डाडी ने मेहुल के अगेंस्ट देखेंगे आप अगले एपिसोड में